अच्छा टीवी की दुरिया में ना कहानी को पलटते हुए वक्त नहीं लगता, I mean पल में अगर किसी को पलकों पर बिठाते हैं तो पल में पटक भी देते हैं, अब कुलफी में कुछ ऐसा ही तो हो रहा है, लवली जेल चली गई है, सिकंदर का स्टूडियो बिग्या है और स अब लोग चाल में रहने पर मजबूर हो गए हैं जलेख ए इलेख घलेख गहने जिए जिस राज को कई दिनों से लवली ने अपने जहन में दबा रखा था वो राज आज सामने आ गया है जी हाँ अब सिकंदर और कुलफी के अलावा अमायरा को भी इस बात का पता चल गया है कि लवली की गाड़ी से ही कुलफी की मा निम्रित का एक्सिडेंट हुआ था और फिर वो इस दुनिया से चल बसी पुलिस आज सिकंदर सिंग गिल के चौखट पर आई है लवली को पकड़ने के लिए लवली भी कई दिनों से घुट-घुट कर जी रही थी एक जुट के साथ लेकिन अब उसका जुट सब के सामने आ गया है लेकिन चौकाने वाली बात तो ये है कि इस जुट में अमायरा ने उसका साथ नहीं दिया फिलहाल अब कहानी में लवली जेल चली जाएगी इस सिकंदर गरीब हो जाएगा क्योंकि सिकंदर के गानों के राइट्स और उसका स्टूडियो किसी ने खरीद जो लिया है तो क्या अब हम आगे ये समझें के कुलफी और अमायरा दोनों साथ आगई हैं अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा भले ही अमायरा ने कुलफी का साथ दिया हो लेकिन वो उसके साथ कभी नहीं रह सकती अलिशान से घर में रहने वाला स्रिकंदर अब चॉल में आ जाएगा याने की गरीबी की दिनों में आमायरा कुलफी और स्रिकंदर चले जाएंगे हिम मुंबई से निशे मिश्रा और नेहा सावंद के साथ एबीबी न्यूज रिपोर्ट